हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। तो आइए बच्चों, आज के अध्याय में पढ़ने वाले हैं हम मुहावरे एवं लोकोक्तियों के बारे में। तो सबसे पहले बच्चों, इस अध्याय में हम पढ़ेंगे मुहावरे क्या होते हैं। बच्चों, ऐसा वाक्यांश जो अपने साधारण अर्थ को छोड़कर किसी विशेष अर्थ को व्यक्त करता है, मुहावरा कहलाता है। जैसे कान पर जू ना रेंगना, तो इस वाक्यांश का अर्थ वास्तव में कान पर जू ना चलना नहीं है, बल्कि कुछ भी असर ना होना है। अतः यह एक मुहावरा है। मुहावरों के प्रयोग से भाषा में सरलता, रोचकता, प्रभाव और चमत्कार आ जाता है तथा भाषा जीवंत व प्रभावशाली हो जाती है। आइए कुछ मुहावरे, उनके अर्थ व वाक्य प्रयोग जानें। जैसे अंधे की लाठी, अर्थ है एकमात्र सहारा। वाक्य बनेगा इसका, श्रवण कुमार अपने माता पिता के अंधे की लाठी थे। अपना उल्लू सीधा करना अर्थात अपना मतलब निकालना। नीरज अपना उल्लू सीधा करके मुझे भूल गया। आंखों का तारा अर्थात बहुत प्यारा। राकेश अपने माता पिता की आंखों का तारा है। नौ दो ग्यारह होना अर्थात भाग जाना। कुत्ते को देखकर बिल्ली नौ दो ग्यारह हो गई। चंपत होना अर्थात गायब होना। माँ ने जैसे ही निशु को काम बताया वह चंपत हो गया। कमर कसना यानी कि तैयार होना। युद्ध की घोषणा होते ही भारतीय सैनिकों ने कमर कस ली। ईद का चांद होना अर्थात बहुत दिनों बाद दिखाई देना। शादी होने के बाद कल्पना तो ईद का चांद ही हो गई। आग बबूला होना अर्थात क्रोधित होना। आंचल का परीक्षा फल देखकर माता पिता आग बबूला हो गए। मुंह में पानी भराना अर्थात ललचाना। मलाई कोफ्ता बनता देखकर अंशु के मुंह में पानी भर आया। घी के दिए जलाना अर्थात खुशियां मनाना। श्री राम के अयोध्या लौटने पर सभी अयोध्या वासियों ने घी के दिए जलाए। उंगली पर नचाना अर्थात वश में करना। पारुल की बहू उसके बेटे को उंगली पर नचाती है। टका सा जवाब देना अर्थात साफ इनकार करना। निशा ने अपने भाई से उधार मांगा तो उसने टका सा जवाब दे दिया। आसमान सिर पर उठाना अर्थात शोर मचाना। रश्मि ने चॉकलेट के लिए आसमान सिर पर उठा लिया। अक्ल का दुश्मन अर्थात मूर्ख होना। कालिदास के अक्ल के दुश्मन होने का पता इस बात से चलता है कि वे जिस डाल पर बैठे थे उसी को काट रहे थे। आस्तीन का सांप अर्थात विश्वासघाती मित्र। रोहित तो आस्तीन का सांप निकला, मेरा सारा भेद शत्रुओं को देता रहा। चांद का टुकड़ा अर्थात बहुत सुंदर। मालिनी तो वो बहू के रूप में चांद का टुकड़ा लाई है। आंखें दिखाना अर्थात क्रोध प्रकट करना। माँ ने मेहमानों के सामने ही नेहा को आंखें दिखाकर चुप कराया। बात का धनी अर्थात वचन का पक्का। महाभारत में युधिष्ठिर अपनी बात के धनी थे। मिट्टी के मोल अर्थात बहुत सस्ता।
अपनी पत्नी के इलाज के लिए नरेश को अपना मकान मिट्टी के मोल बेचना पड़ा। बाएँ हाथ का खेल अर्थात आसान काम। पापा को पिकनिक के लिए मनाना मेरे बाएँ हाथ का खेल है। अपने मुँह मियाँ मिट्ठू बनना अर्थात अपनी प्रशंसा स्वयं करना। प्रमोद को अपने मुँह मियाँ मिट्ठू बनने की आदत है। चेहरे पर हवाइयाँ उड़ना अर्थात घबरा जाना। निशांत के एक्सीडेंट की खबर सुनकर शुभम के चेहरे पर हवाइयाँ उड़ गई। चुल्लू भर पानी में डूब मरना अर्थात बहुत शर्मिंदा होना। एक छोटे बच्चे से मार खाकर तुम्हें तो चुल्लू भर पानी में डूब मरना चाहिए। गुड़ गोबर करना अर्थात बना बनाया काम बिगाड़ना। थानेदार से मेरी सारी बातें हो गई थी, लेकिन वकील ने बीच में बोलकर सब गुड़ गोबर कर दिया। दांतों तले उंगली दबाना अर्थात हैरान होना। चार साल की बच्ची को रस्सी पर चलता देख सभी ने दांतों तले उंगली दबा ली। डंके की चोट पर करना अर्थात निडर होकर खुलेआम करना। मोनू किसी से नहीं डरता, उसे हर काम डंके की चोट पर करने की आदत है। पेट में चूहे कूदना यानी कि बहुत भूख लगना। सुबह से काम के कारण कुछ नहीं खाया, अब तो मेरे पेट में चूहे कूद रहे हैं। हवाई किले बनाना अर्थात झूठी कल्पनाएँ करना। तुम बस घर में बैठे बैठे हवाई किले बनाते रहा करो। पानी पानी होना अर्थात शर्मिंदा होना। काजल सबके सामने अपना झूठ पकड़े जाने पर पानी पानी हो गई। जान को रोना अर्थात दुखी होकर कोसना। साक्षी एक अच्छी बहू है, फिर भी उसकी सास हर समय उसकी जान को रोती रहती है। मुँह ताकना अर्थात दूसरों पर निर्भर रहना। प्रथम तुम अपने हर काम के लिए दूसरों का ही मुँह ताकते रहते हो। टांग अड़ाना अर्थात दखल देना। आशा को हर काम में टांग अड़ाने की आदत है। बच्चों, अभी हमने मुहावरे पढ़े, अब हम बढ़ेंगे लोकोक्तियों की ओर, जानेंगे क्या है लोकोक्तियाँ। ऐसा वाक्य, कथन अथवा उक्ति जो अपने विशिष्ट अर्थ के आधार पर संक्षेप में ही सच्चाई को प्रकट कर सके, लोकोक्ति कहलाती है। बच्चों, लोकोक्तियों का प्रयोग अपने कथन की पुष्टि करने, दूसरों को शिक्षा देने या व्यंग करने के लिए किया जाता है। इनमें जीवन का विस्तृत अनुभव समाया होता है। इनके प्रयोग से भाषा अधिक सुंदर, स्पष्ट तथा प्रभावपूर्ण हो जाती है। आइए कुछ लोकोक्तियाँ उनके अर्थ व वाक्य प्रयोग जानें। जैसे पहली लोकोक्ति है आम के आम गुठलियों के दाम, अर्थ दुगना लाभ, अर्थात उसकी अंग्रेजी सीखकर पदोन्नति हो गई, साथ ही अंग्रेजी साहित्य का भी मजा ले लिया। इसे कहते हैं आम के आम गुठलियों के दाम। एक हाथ से ताली नहीं बजती, अर्थात झगड़ा एक के करने से नहीं होता। रीमा और शोभा में से यदि एक चुप हो जाती तो बात यहाँ तक न बिगड़ती। सच ही तो है, ताली एक हाथ से नहीं बजती। अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत, अर्थात समय बीतने पर पछताना व्यर्थ है। जब देर से पहुँचने के कारण मधुरिमा की आखिरी बस भी छूट गई तो वह मायूस हो गई। अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। न रहेगा बाँस न बजेगी बांसुरी, अर्थात न कारण रहेगा न काम रहेगा। आलोक बहुत झगड़ालू और उदंड है, इसे कॉलेज से निकाल दो, न रहेगा बाँस न बजेगी बांसुरी।
ऊँट के मुँह में जीरा, अर्थात बड़े को थोड़ी वस्तु देना। अरे भाई, राजवीर जैसे हिष्ट पुष्ट आदमी का एक रसगुल्ले से क्या होगा? यह तो ऊँट के मुँह में जीरा डालने वाली बात है। एक मछली सारे तालाब को गंदा कर देती है, अर्थात एक बुरा व्यक्ति सारे समाज को गंदा कर देता है। आकाश की शैतानी देखकर कक्षा के और बच्चे भी शैतानी करने लगे हैं। ठीक तो कहते हैं, एक मछली सारे तालाब को गंदा कर देती है। आगे है, कहाँ राजा भोज, कहाँ गंगू तेली, अर्थात आकाश पाताल का अंतर। भाई साहब, अपने साथ बैठाकर मुझे इतना बड़ा बनाने की कोशिश ना करें, मैं अपनी हालत जानता हूँ। कहाँ आप और कहाँ मैं, कहाँ राजा भोज और कहाँ गंगू तेली। दूध का दूध और पानी का पानी, अर्थात उचित न्याय करना। न्यायाधीश ने अपराधियों को उम्र कैद की सजा सुनाकर दूध का दूध और पानी का पानी कर दिया। अधजल गगरी छलकत जाए, अर्थात कम गुण वाला व्यक्ति बहुत दिखावा करता है। रोहन ने अपनी शिक्षा तो पूर्ण की नहीं, बस जब देखो अपने ज्ञान का बखान करता रहता है। इसे तो कहते हैं कि अधजल गगरी छलकत जाए। थोता चना बाजे घना, अर्थात शक्ति ना होते हुए भी दिखावा करना। सेठ करोड़ीमल की हवेली तुम्हारे पास गिरवी पड़ी है, फिर भी उसके नखरे हैं कि कम होने को तैयार नहीं। इसे कहते हैं थूता चना बाजे घना। गंगा गए तो गंगादास, यमुना गए तो यमुनादास। अवसरवादी मनुष्य इसका अर्थ है। रश्मि तुम्हारी छोटी मौसी तो बहुत चालाक है, जिसका पल्ला भारी देखती है उसी की तरफ हो जाती है। बस गंगा गए तो गंगादास और यमुना गए तो यमुनादास। आगे है दूर के ढोल सुहावने, अर्थात दूर की वस्तुएँ सुंदर लगती हैं। मैंने बहुत नाम सुना था इस होटल का, पर इसका खाना तो बिल्कुल बेकार निकला। इसीलिए कहते हैं कि दूर के ढोल सुहावने होते हैं। नाच ना जाने आँगन टेढ़ा, अर्थात खुद काम ना जानने पर दूसरों में दोष निकालना। प्रीति को कुछ आता जाता तो है नहीं, काम को बिगाड़ना हम में ही कमियाँ निकालने लगती है। सच ही है, नाच ना जाने आँगन टेढ़ा। मन चंगा तो कटौती में गंगा, यदि मन पवित्र है तो घर ही तीर्थ है, इसका अर्थ होता है। शीला अपने सास ससुर और घर के अन्य सदस्यों से तो सीधे मुँह बात नहीं करती, जब तक पड़ोसियों से ही लड़ती है, किंतु दिन रात मंदिर में तीर्थ स्थानों के चक्कर लगाती रहती है। अरे कोई उसे समझाए कि मन चंगा तो कटौती में गंगा। लातों के भूत बातों से नहीं मानते, अर्थात दुष्ट व्यक्ति समझाने से वश में नहीं आते। प्रमोद, मैं तुम्हें कई बार चेतावनी दे चुकी हूँ, परंतु तुम्हारी शरारतें कम होने के स्थान पर दिनों दिन बढ़ती जा रही है। सच ही है, लातों के भूत बातों से नहीं मानते। सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे, अर्थात हानि भी ना हो और काम भी बन जाए। कोमल, तुम्हें रजनी को इस तरह से समझाना है कि सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे। अंधा क्या जाने दो आँखें, अर्थात बिना प्रयत्न के मनोरथ सफल होना। घर पर बैठे बैठे राजीव को इतनी अच्छी नौकरी मिल जाने उसके लिए ऐसा ही है जैसे अंधा क्या जाने दो आँखें।
तेरे पाँव पसारिए ते ते लंबी सोर, अर्थात आय के अनुसार व्यय करना चाहिए। गोपाल की आर्थिक स्थिति बहुत नाजुक चल रही है, फिर भी उसके ठाट बाट में कोई कमी नहीं आ रही है। काश उसे कोई समझा पाता कि तेते पाँव पसारिए जेते लंबी सोर। ना सावन सूखे ना भादो हरे, अर्थात सदा एक स्थिति में रहना। अरे यार, तुम तो सब कुछ जानते ही हो, जब से नौकरी छूटी है तब से ना सावन सूखे ना भादो हरे। अंधों में काना सरदार, अर्थात मूर्खों में कम पढ़ा लिखा आदमी सरदार। मोहन ने सिर्फ़ बारहवीं पास की है, लेकिन गाँव में बाकी सभी लोग अनपढ़ हैं, तो फिर वही बनाना अंधों में काना सरदार। एक पंथ दो काज, अर्थात एक साथ दोहरा लाभ होना। भानु की माँ, मैं ऑफ़िस के काम से मथुरा तो जा ही रहा हूँ, लगे हाथ गोवर्धन की परिक्रमा भी कराऊँगा, इसी बहाने एक पंथ दो काज हो जाएँगे। अपना हाथ जगन्नाथ, अर्थात अपनी मेहनत से लाभ होना। सतौली माँ ने सारी जायदाद से बेदखल कर गौरव को घर से निकाल दिया, फिर भी उसके माथे पर एक शिकन तक नहीं आई और वह यह देख कहकर चला गया कि अपना हाथ जगन्नाथ। चार दिन की चांदनी और फिर अंधेरी रात, अर्थात क्षणिक वैभव होना। वेतन मिलते ही वंश ने दो चार दिन तो बड़े ठाठ से बिताए, लेकिन फिर वही फटे हाल। ये तो वही बात हुई, चार दिन की चांदनी और फिर अंधेरी रात। मुल्ला की दौड़ मस्जिद तक, अर्थात जितनी पहुँच उतना काम। मैं तो बच्चों को खिलाने रोज शाम को पास के पार्क में ले जाता हूँ, और कहाँ जाए, मुल्ला की दौड़ मस्जिद तक। दूध का जला छाछ भी फूक फूक कर पीता है, अर्थात धोखा खाया व्यक्ति सदा सावधान रहता है। जब से शर्मा जी ने अपने पार्टनर कुलभूषण से धोखा खाया है, वह किसी पर विश्वास करने को राजी नहीं होते हैं। सच ही कहते हैं, दूध का जला छाछ भी फूक फूक कर पीता है। आगे कुआँ और पीछे खाई, हर और संकट इसका अर्थ है। नीरज अपना सारा व्यवसाय जुए में हार गया और मकान तो उसने पहले ही गिरवी रखा हुआ था। अब तो उसके पास कोई रास्ता ही नहीं है। उसके आगे कुआँ और पीछे खाई है। आगे पढ़ेंगे आप, जैसे कि होनहार बिरवान के होत चिकने पात, अर्थात बड़ों के लक्षण उनके बचपन में दिखाई देते हैं। राजेंद्र का बड़ा लड़का आईएएस बन गया। मैं तो बचपन में ही उसे देखता हमेशा कहता था कि तेरा नाम तेरा बेटा रोशन करेगा, क्योंकि होनहार बिरवान के होत चिकने पात। अपनी गली में कुत्ता भी शेर होता है, अर्थात अपने घर में सभी रौब जमाते हैं। अपने घर बुलाकर मुझ पर धौस जमा रहे हो, अरे अपनी गली में तो कुत्ता भी शेर होता है। खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग बदलता है, अर्थात एक को देखकर दूसरा उसका अनुकरण करता है। सुशीला ने अपने बच्चों को किसी की भी इज्जत करना नहीं सिखाया। पहले तो बड़ी लड़की ही देखकर मुंह बनाती थी, अब तो उसके छोटे भाई बहन भी ऐसे करने लगे हैं। कहते हैं ना, खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग बदलता है। एक अनार सौ बिनाब, अर्थात एक वस्तु के अनेक ग्राहक।
इस कार्यालय में लिपिक के केवल दो स्थान रिक्त हैं, जिनके लिए 200 से भी अधिक आवेदन पत्र आए हैं। इसे कहते हैं एक अनार सौ बीमार। आइए बच्चों, अब मुहावरे और लोकोक्तियों में एक बार अंतर भी जान लेते हैं। मुहावरे, बच्चों मुहावरे वाक्यांश होते हैं, जबकि लोकोक्ति पूर्ण वाक्य होती है। मुहावरे इनका प्रयोग वाक्य के बीच में कहीं भी किया जा सकता है, लेकिन लोकोक्ति अक्सर वाक्य के अंत में लिखी जाती है। मुहावरे वाक्य में प्रयोग करते समय मुहावरों के रूप में परिवर्तित होता है, अर्थात वाक्य में प्रयोग करते समय मुहावरों के रूप में परिवर्तन होता है, लेकिन वाक्यों में प्रयोग करने पर लोकोक्ति के रूप में कोई परिवर्तन नहीं होता है। ये इन दोनों में स्पष्ट तीन अंतर पाए जाते हैं। आइए बच्चों, आपके अभ्यास के लिए इस अध्याय को दोहरा लेते हैं। अर्थात ऐसा वाक्यांश जो अपने साधारण अर्थ को छोड़कर किसी विशेष अर्थ को व्यक्त करता है, मुहावरा कहलाता है। ऐसा वाक्य, कथन अथवा उक्ति जो अपने विशिष्ट अर्थ के आधार पर संक्षेप में ही सच्चाई को प्रकट कर सके, लोकोक्ति कहलाती है। और मुहावरों के शब्द वाक्यानुसार परिवर्तनीय होते हैं, जबकि लोकोक्ति के स्वरूप में परिवर्तन नहीं किया जा सकता। तो बच्चों, हमने ढेर सारे मुहावरे, उनके अर्थ और वाक्य भी पढ़े, ऐसी लोकोक्तियाँ भी पढ़ी हमने। मैं उम्मीद करती हूँ आपको सारे वाक्य, मुहावरे, लोकोक्तियाँ समझ में आया होगा। आप भी अपनी रोज की दिनचर्या में इनका प्रयोग कीजिए, इसकी आदत बनाइए, आपकी भाषा प्रभावपूर्ण बन जाएगी और सबको बहुत पसंद भी आएगी। अब इसका अभ्यास कार्य आप स्वयं कीजिए।